गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhegaindia में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Railway model set number 7। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आज का जो हमारा मोटिवेशनल थॉट है वो है the pain you feel today will be the strength you feel tomorrow. कहने का सिंपल सा मतलब है कि आज जो भी आपके लाइफ में कठिनाइयाँ आ रही हैं कल उसका सब ना सबका सॉल्यूशन होगा अगर आप उसको सही डायरेक्शन में काम कर रहे हैं तो। आज आपके लिए जितना पेन है कल वो आपके लिए उतना कंफर्ट बन जाएगा। चलिए तो आइए शुरू करते हैं। हमारा आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है, भारत में किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम का भंडार मौजूद है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, केरल। देखिए केरल में सबसे ज़्यादा थोरियम का मौज-, और एक चीज़ और याद रखिएगा कि ये जो थोरियम है भारत में सब, इसका पूरे विश्व में भी सबसे ज़्यादा उत्पादन भारत ही करता है। ठीक है, अगर बात हम करते हैं केरल की तो केरल प्राकृतिक रबर में भी नंबर 1 पे है, भारत का उत्पादक है। ठीक है, क्या है? प्राकृतिक रबर में भी। ठीक है, ये जो थोरियम है ये इसके साथ साथ ही राजस्थान के पाली और भीलवाड़ा जगह से सबसे ज़्यादा मिलता है। ठीक है, अगर बात यहाँ पे हम दूसरे ऑप्शंस की करते हैं, अगर कर्नाटक की बात करते हैं तो कर्नाटक में सबसे ज़्यादा सोना का उत्पादन होता है भारत में। ठीक है, अगर हम बात आंध्र प्रदेश की करते हैं तो आंध्र प्रदेश से याद रखिएगा सबसे ज़्यादा अबरख, यूरेनियम और टंगस्टन, ये तीनों सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश में। और अगर बात आसाम की करते हैं तो आसाम से याद रखिएगा प्राकृतिक गैस। ठीक है, क्या याद रखिएगा? प्राकृतिक गैस। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का कौन सा राज्य तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, त्रिपुरा। अगर हम बात यहीं पे त्रिपुरा की करते हैं तो त्रिपुरा की कैपिटल कहाँ है? अगरतला है। ठीक है, और इसके सीएम कौन है त्रिपुरा के? बिप्लब कुमार देव। बिप्लब कुमार देव। यहाँ अगर बात करते हैं तो यहाँ लोकसभा की सीटें 2 हैं और विधानसभा की सीट 60 है। ठीक है, विधानसभा की सीट 60 है। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन आ जाता है पूछने एग्जाम में कि लोकसभा और राज्यसभा में कितने सीट्स हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तरी ध्रुव तक पहुंचने वाला पहला भारतीय कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Sanjay Thapar. ठीक है, संजय थापड़ ही जो थे वो उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम भारतीय थे। अगर हम बात यहीं पे राकेश शर्मा की करते हैं तो राकेश शर्मा अंतरिक्ष में पहुंचने वाले प्रथम भारतीय थे। ठीक है, अंतरिक्ष में पहुंचने वाले प्रथम भारतीय थे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसने कहा था कि साइमन कमीशन की रिपोर्ट को बकवास के ढेर पे फेंक देना चाहिए? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number C, Shiv Swami Iyer ने कहा था। ठीक है, अब अगर हम बात साइमन कमीशन की करते हैं तो साइमन कमीशन कब भारत आया था? भारत आया था 3 फरवरी 1928 को।
ठीक है, तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को साइमन कमीशन भारत आया था, फिर इसका विरोध किए थे लाला लाजपत राय और उनकी लाठीचार्ज हुआ था उन पर। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसकी अध्यक्षता वाली आईसीसी की क्रिकेट समिति ने गेंद पर साइन लाने के लिए थूक के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगाने की सिफारिश की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, Anil Kumble. देखिए पहले आप लोग देखे होंगे क्रिकेट मैच में कि वो सलाइवा का यूज करते थे, लार का यूज करते थे बॉल पे साइन लगाने के लिए, लेकिन कोरोना वायरस को देखते हुए अब उस पर रोक लगाने की सिफारिश की गई है। ठीक है, अगर हम बात आईसीसी की करते हैं तो आईसीसी का जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ था वो उन्नीस सौ नौ में हुआ था और इसका जो मुख्यालय है वो दुबई में है। ठीक है, अभी इसके चेयरमैन कौन है? अभी इसके चेयरमैन है शशांक मनोहर। ठीक है, अभी इसके चेयरमैन है शशांक मनोहर। और अगर अभी इसके सीईओ की बात करते हैं तो इसको सीईओ है मनु साहनी। ठीक है, कौन है? मनु साहनी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व स्वास्थ्य संगठन की तिहत्तरवीं दो दिवसीय वार्षिक विश्व स्वास्थ्य सभा का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, जेनेवा। ठीक है, देखिए ये ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस हो रहा है क्योंकि अभी कोरोना महामारी के चलते। अगर हम बात यहीं पर डब्ल्यू एच ओ को करते हैं तो डब्ल्यू एच ओ का जो गठन हुआ था वो उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था और इसका जो मुख्यालय है वो भी जिनेवा स्विट्जरलैंड में ही है। ठीक है, और इसके जो अभी डायरेक्टर जनरल हैं मतलब डीजी हैं वो कौन है? टेड्रोस आधानोम। नाम याद रखिएगा, टेड्रोस आधानोम। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पेस मेकर का संबंध किससे है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा दिल की धड़कन से, मतलब ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए पेस मेकर क्या होता क्या है, यह दिल की मांसपेशियों से संपर्क करने के लिए इलेक्ट्रोड द्वारा प्रदत्त विद्युत आवेगों का उपयोग करता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि है हमारा question number eight, ELISA test किसके लिए किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, एड्स के लिए। ठीक है, अगर हम बात एड्स की करते हैं तो एड्स का फुल फॉर्म याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। और एड्स का फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यून डिफिशियंसी सिंड्रोम। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, सूर्य की ऊर्जा का मुख्य कारण कौन है? तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, नाभिकीय संलयन। ठीक है, देखिए दो होता है नाभिकीय संलयन नाभ और नाभिकीय विखंडन। संलयन में क्या होता है कि दो हल्के नाभिक, ठीक है, दो हल्के नाभिक मिलकर एक भारी तत्व का निर्माण करते हैं। ठीक है, और नाभिकीय विखंडन में क्या होता है कि एक जो भारी नाभिक होता है ये टूट के छोटे छोटे नाभिक में बदल जाता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित कौन करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, परितारिका, जिसको हम लोग आइरिस भी बोलते हैं। ठीक है, देखिए आइरिस का काम ही होता है क्या है, आइरिस का काम होता है पुतली के आकार को अनुकूलित करना होता है। अब ये ध्यान रखिएगा कि जब प्रकाश कम होगा, मतलब जब लाइट कम होगा तो पुतली जो होगी वो अधिक फैलती है।
ठीक है, ये जो पुतली है वो अधिक फैलती है ताकि आंखों में लाइट ज़्यादा प्रवेश कर सके, और फिर जब लाइट ज़्यादा होता है तो पुतली कम फैलती है ताकि लाइट कम प्रवेश कर सके। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, Warren Hastings पर। ठीक है, देखिए वॉरेन हेस्टिंग पर हुआ क्या था कि जो पिट्स इंडिया एक्ट था सत्रह सौ चौरासी, पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी के विरुद्ध में इस्तीफा देकर वॉरेन हेस्टिंग इंग्लैंड चला गया था। तो जब वो इंग्लैंड गया था तो वहां उसके पर किसके, बर्क द्वारा, ठीक है, बर्क द्वारा उस पर महाभियोग लगाया गया था और फिर सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में उसको इस आरोप से मुक्त कर दिया गया था। ठीक है, चलिए अगर बात यहीं पे वारेन हेस्टिंग से रिलेटेड कुछ और कर लेते हैं तो ये सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में कलकत्ता में सर्वप्रथम मदरसा स्थापित किया था। क्या किया था? कलकत्ता में सर्वप्रथम मदरसा स्थापित किया था। और इसी ने ही, वारेन हेस्टिंग ने ही राजकीय कोषागार को क्या किया था? मुर्शिदाबाद से कलकत्ता ले आया था, मुर्शिदाबाद से कलकत्ता ले आया था। और इसने क्या किया था कि जो मुगल सम्राट को दिया जाता था 26 लाख रुपया वार्षिक पेंशन, वो बंद कौन करवा दिया था? तो ये वारेन हेस्टिंग ही उसको बंद करवा दिया था। ठीक है, चलिए और दूसरे ऑप्शन अगर लॉर्ड क्लाइव की बात करते हैं तो लॉर्ड क्लाइव के बारे में याद रखिएगा कि बंगाल में द्वैध शासन की व्यवस्था इसी ने लागू की थी, द्वैध शासन की व्यवस्था इसी ने लागू की थी। ठीक है, चलिए अब अगर बात आगे करते हैं तो बंगाल के लिए दो उप दीवान बनाए थे इसने। ठीक है, बंगाल के लिए इसने लॉर्ड क्लाइव ने दो उप दीवान बनाए थे, जिसमें पहला का नाम क्या था, जो बंगाल के लिए था उसका नाम था मोहम्मद रजा खां। ठीक है, मोहम्मद रजा खां बंगाल के लिए, और बिहार के लिए जिसको बनाया था उसका नाम था राजा सीताब खां, सीताब राय। ठीक है, राजा सीताब राय उसका नाम था जो बिहार के लिए बनाया था। चलिए अगर बात हम दूसरे ऑप्शन जैसे कि लॉर्ड कॉर्नवालिस की करते हैं तो ये अस्थायी बंदोबस्त लागू किया था, अस्थायी बंदोबस्त की नीति इसने लगाई थी। और उसके बाद क्या होता है, इस कॉर्नवालिस को ही क्या बोला जाता है, भारत में नागरिक सेवा का भी जनक बोला जाता है। ठीक है, नागरिक सेवा का जनक बोला जाता है। चलिए अब बात करते हैं अगर लॉर्ड वेलेजली की, तो लॉर्ड वेलेजली से इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा कि इसने सहायक संधि शुरू की थी। ठीक है, क्या शुरू किया था? सहायक संधि शुरू किया था। और इसने क्या किया था, कलकत्ता में एक फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी, फोर्ट विलियम कॉलेज की, लेकिन फिर बाद में जाके आगे जाके इसको क्या करना पड़ गया था, बंद करना पड़ गया था। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में किसका सामना करना पड़ा था? तो ये जो सही आंसर होगा इसको ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, ह्यूरोज का। ठीक है, देखिए अगर हम रानी लक्ष्मीबाई की बात करते हैं तो रानी लक्ष्मीबाई की अगर हम बात करते हैं तो इनके बचपन का नाम बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, और इनके बचपन का नाम है मणिकर्णिका।
ठीक है, क्या नाम होता है? मणिकर्णिका इनका बचपन का नाम होता है। और इसके बाद इनके झांसी के राजा गंगाधर राव से विवाह हो जाता है, गंगाधर राव से विवाह हो जाता है और इसी विवाह के बाद इनका नाम फिर लक्ष्मीबाई पड़ जाता है। फिर इनसे एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि अठारह सौ सत्तावन में रानी लक्ष्मीबाई का विद्रोह का केंद्र कौन था? तो वो झांसी ही था, झांसी से ही विद्रोह कर रही थी अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई में। और फिर अठारह सौ अंठावन ईस्वी में ग्वालियर के किला में ये लड़ते लड़ते वीरगति को प्राप्त हो जाती हैं। ठीक है, अठारह सौ अंठावन ईस्वी में। चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, Raja Ram Mohan Roy ने। अब ब्रह्म समाज की स्थापना कब की थी? अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में। अगर राजा राम मोहन राय से तो एक और याद रखिएगा कि इनने आत्मीय सभा का भी गठन किया था, आत्मीय सभा। और ये साथ साथ एक और चीज याद रखिएगा, वेदांत कॉलेज, वेदांत कॉलेज, ये सब राजा राम मोहन राय से रिलेटेड है। अगर हम बात यहीं पे दयानंद सरस्वती की कर लेते हैं तो दयानंद सरस्वती से याद रखिएगा कि आर्य समाज की स्थापना इसने की थी। आर्य समाज का स्थापना इन्होंने किया था कब? अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में। अगर बात हम स्वामी विवेकानंद की करते हैं तो स्वामी विवेकानंद ने कलकत्ता में बेलूर मठ की स्थापना की थी, बेलूर मठ की अठारह सौ सतासी ईस्वी में। अगर बात हम केशव चंद्र सेन की कर लेते हैं तो केशव चंद्र सेन ने बनाया था क्या? इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन की गठन की थी, इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन का गठन इनने किया था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष रही हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, Annie Besant. और ये भी याद रखिएगा कि ये जो एनी बेसेंट थी वो क्या थी? प्रथम महिला अध्यक्ष थी। ठीक है, और ये कब अध्यक्षता की है? उन्नीस सौ सत्रह के कलकत्ता अधिवेशन में। देखिए ये याद रखिएगा कि अभी तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता तीन महिला ने की थी। पहला एनी बेसेंट उन्नीस सौ सत्रह कलकत्ता में, दूसरा उन्नीस सौ पच्चीस में कानपुर में, किसने किया था? सरोजनी नायडू ने। और ये अगर प्रथम भारतीय महिला पूछेगी तब ये हो जाएगा सरोजनी नायडू। और तीसरा याद रखिएगा उन्नीस सौ तैंतीस में, उन्नीस सौ तैंतीस के कलकत्ता अधिवेशन में किसने किया था? नलिनी सेन गुप्ता ने। ठीक है, नलिनी सेन गुप्ता ने किया था। तो ये याद रखिएगा हमेशा आठ आठ वर्ष की गैप पे है, याद करना भी आसान हो जाएगा। सत्रह सत्रह के आठ के आठ बाद पच्चीस और पच्चीस के बाद आठ तैंतीस, तो तीन ही बार महिला ने किया, उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ तैंतीस। नाम याद रखिएगा एनी बेसेंट, सरोजनी नायडू और नलिनी सेन गुप्ता। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, एलोरा का विख्यात शिव मंदिर किस राजवंश के समय बना था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, राजकूट, राष्ट्रकूट। ठीक है, अगर हम राष्ट्रकूट की बात करते हैं तो राष्ट्रकूट के संस्थापक कौन थे? दंती दुर्ग, नाम याद रखिएगा दंती दुर्ग। ठीक है, और इसकी राजधानी कहाँ थी? मान्यखेत में था।
मानखेत में था। और एलोरा का विख्यात प्रसिद्ध मंदिर बनवाया किसने था? इसने बनवाया था एक राष्ट्रकूट के ही शासक थे कृष्ण प्रथम, कृष्ण प्रथम ने बनवाया था। ठीक है, चलिए यहीं पे अगर हम बात और वंश की कर लेते हैं, अगर चालुक्य वंश की बात करते हैं तो चालुक्य वंश तीन थे, याद रखिएगा, एक कल्याणी का चालुक्य वंश, एक वातापी का कल्याण वंश चालुक्य वंश, और एक याद रखिएगा बेंगी का चालुक्य वंश। ठीक है, अगर हम कल्याणी की बात करते हैं, कॉलोनी के कल्याणी के चालुक्य वंश के, तो इसके संस्थापक थे तैलप द्वितीय। वातापी की अगर बात करते हैं तो जयसिंह, जयसिंह, और बेंगी की अगर बात करते हैं तो विष्णुवर्धन। ठीक है, विष्णुवर्धन। चलिए अगर हम बात यहीं पे चोल वंश की कर लेते हैं तो चोल वंश के संस्थापक कौन थे? विजया विजयालय, और इसकी राजधानी कहाँ थी? तंजौर थी। ठीक है, और अगर परमार वंश की बात कर लेते हैं तो परमार वंश के संस्थापक कौन थे? उपेंद्र राज, और इसकी राजधानी कहाँ थी? धारानगरी, धारानगरी। और यही परमार वंश इंपॉर्टेंट याद रखिएगा कि यही के एक सबसे शक्तिशाली शासक थे राजा भोज, जिनको कि कविराज भी कहा जाता है, राजा भोज। और ये इन्होंने ही भोजपुर में एक झील बनवाया था और भोजपुर नामक शहर का भी स्थापना किया था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कितने आयु तक अपने पद पर रह सकते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए पैंसठ वर्ष। देखिए अब यहाँ पे याद रखने वाली बात है, अगर उच्च न्यायालय का न्यायाधीश पूछेगा तब हो जाएगा बासठ वर्ष। अब वो भी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पहले साठ वर्ष तक रह सकते थे, लेकिन अब बासठ वर्ष हो गया है। कब से? पंद्रहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरसठ के बाद से। उन्नीस सौ तिरसठ से पहले ये साठ साल ही था। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वित्त मंत्रालय ने हरित ऊर्जा उपकरणों की आयो शुल्क, आयात शुल्क में कितने प्रतिशत की वृद्धि की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी बीस प्रतिशत। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस राज्य ने बुखार क्लिनिक की शुरुआत की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Madhya Pradesh. Madhya Pradesh ने बुखार क्लिनिक की शुरुआत की है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं एमपी की तो यहाँ के सीएम है शिवराज सिंह चौहान। ठीक है, और यहाँ के गवर्नर कौन है? लालजी टंडन। यहाँ के राज्यपाल हैं लालजी टंडन। यहाँ लोकसभा में सीट है उनतीस, राज्यसभा में है दो सौ तीस। ठीक है, अगर और एमपी से रिलेटेड बात कर लेते हैं तो कान्हा, पन्ना, सतपुड़ा, माधव, प्रियदर्शनी, ये सब राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? एमपी में ही है। ठीक है, और एमपी से एक और चीज़ याद रखिएगा कि ये भारत में सबसे ज़्यादा सोयाबीन और दलहन उत्पादन करने वाला भी राज्य है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पंचायती राज का सबसे छोटा अंग कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ग्राम पंचायत, यानी ऑप्शन नंबर डी। देखिए हमारे यहाँ जो पंचायती राज है वो तीन स्तरीय है। ठीक है, वो तीन स्तरीय है। ग्राम स्तर पे अगर हम बात करते हैं तब हो जाएगा ग्राम पंचायत, अगर प्रखंड स्तर पर बात करते हैं तब हो जाएगा पंचायत समिति, और अगर जिला स्तर पर बात करते हैं तब हो जाएगा जिला परिषद, ठीक है। और अगर हम पंचायती राज का ही बात करते हैं तो पंचायती राज है किसमें? भाग नौ में, अनुच्छेद 243 और अनुसूची ग्यारह, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जूट सबसे अधिक उत्पादन कहाँ होता है? अगर हम बात करते हैं जूट की तो सबसे ज़्यादा होगा पश्चिम बंगाल में, यानी इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। और ये जूट भारत में नहीं पूरे विश्व में भी सबसे ज़्यादा उत्पादन भारत ही करता है जूट का, याद रखिएगा, ठीक है। अगर हम महाराष्ट्र की बात करते हैं यानी मुंबई की, महाराष्ट्र की बात करेंगे तो ये सबसे ज़्यादा ज्वार उत्पादन करता है। अगर हम लोग कर्नाटक की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा कॉफ़ी कर्नाटक में होता है भारत में, सूरजमुखी भी कर्नाटक में ही होता है सबसे ज़्यादा। और अगर आंध्र प्रदेश की बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश सबसे ज़्यादा भारत में तंबाकू उत्पादन करता है। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 21, ठीक है। 21 क्वेश्चन हमारा कह रहा है भारत में मानक समय रेखा किस शहर से होकर गुजरती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number D Allahabad. Allahabad की ये नैनी से गुजरती है, याद रखिएगा। इलाहाबाद में ये नैनी से गुजरता है। और ये भारत में जो साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर को ही, ठीक है, साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर को क्या माना गया है? मानक समय स्वीकार किया गया है, ठीक है। और ये जो साढ़े बेरासी डिग्री है ये पांच राज्यों से होकर गुजरती है। इसमें पांच राज्य कौन कौन है ये भी याद रखिएगा, यूपी है, एमपी है, छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है और आंध्र प्रदेश है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फॉरेस्ट रिसर्च सेंटर का मुख्यालय कहाँ है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी देहरादून, ठीक है। अगर हम देहरादून से और रिलेटेड कुछ याद रखते हैं तो याद रखिएगा कि भारतीय पेट्रोलियम संस्थान भी यही है, ठीक है, भारतीय पेट्रोलियम संस्थान भी देहरादून में ही है। अगर हम बात कर लेते हैं कोलकाता की, तो कोलकाता में याद रखिएगा कि जूट प्रौद्योगिकी अनुसंधान केंद्र है और इसके साथ साथ ही भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग भी यही है। अगर हम बात कर लेते हैं शिमला की, तो शिमला से याद रखिएगा कि आलू अनुसंधान केंद्र है शिमला में, ठीक है। और अगर हम हैदराबाद की बात करते हैं तो हैदराबाद में याद रखिएगा डीएनए फिंगर प्रिंटिंग का सेंटर यहाँ पे है और उसके बाद भूभौतिकी अनुसंधान केंद्र भी यहाँ है, भूभौतिकी अनुसंधान केंद्र यहाँ है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 23, विषुवत रेखा निम्न में से किस देश से होकर गुजरती है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी ब्राजील, ठीक है, ब्राजील से होकर गुजरती है। और ये ब्राजील जो है वो विश्व में सबसे बड़ा कॉफी उत्पादक भी है, ठीक है। अगर हम विषुवत रेखा की बात करते हैं तो जीरो डिग्री अक्षांश को ही क्या बोला जाता है? विषुवत रेखा बोला जाता है। और सबसे लंबा अक्षांश भी यही है, विषुवत रेखा ही है। अगर हम भारत की बात करते हैं तो भारत का जो अक्षांशीय विस्तार है वो कितना है? एट डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट तक, ठीक है, ये भारत का अक्षांशीय विस्तार है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 25।
25 है, इन्फ्लुएंजा को अधिक प्रचलित रूप में जाना जाता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number B swine flu. ठीक है, स्वाइन फ्लू के रूप में जाना जाता है। ठीक है, तो आप लोगों को ये वीडियो कैसा लग रहा है? अगर अच्छा लग रहा है या फिर आपको लग रहा है कि आपके लिए बेनिफिशियल है तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 25। 25 है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड कांच की बोतल में नहीं रखा जाता है क्योंकि वो अभिक्रिया करता है। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, कांच की सिलिकॉन डाइऑक्साइड से। देखिए सिलिकॉन डाइऑक्साइड से हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है वो क्या कर लेता है, रिएक्शन कर लेता है और इसी के लिए उसको कांच की बोतल में नहीं रखा जाता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बेसिन की संधि कब हुई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, 1802 में। देखिए बसीन की संधि हुई थी किसके किसके बीच, तो ये हुआ था, क्या हुआ था कि बाजीराव द्वितीय, बाजीराव द्वितीय और यशवंत राय होलकर, ये दो नाम याद रखिएगा, इन दोनों में लड़ाई हुई थी। बाजीराव द्वितीय और यशवंत राय होलकर ने में लड़ाई हुई थी, ठीक है, जिसमें पेशवा बाजीराव जो होता है वो भागकर अंग्रेजों के शरण में चला जाता है। और पेशवा बाजीराव जो भागकर अंग्रेजों के शरण में जाता है तो वहीं जाके वो कुछ संधि करता है और उसी को बेसिन की संधि बोला गया है, जो कि 1802 में हुई है। ठीक है, अगर हम बात यहीं पे और कर लेते हैं दूसरी, जैसे यहाँ पे एक अगर बात कर लेते हैं 1818, तो 1818 में याद रखिएगा कि 1818 में मंदसौर की संधि हुई थी, मंदसौर की संधि हुई थी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध था जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व को प्रारंभ किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, पलासी का युद्ध, जो कि कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में। ठीक है, आइए किसके किसके बीच हुआ था? अंग्रेजों और सिराजुद्दौला के बीच हुआ था, सिराजुद्दौला के बीच हुआ था। और इसमें यह सिराजुद्दौला होता है जो हार जाता है। क्यों हार जाता है? इसका एक जो सेनापति होता है मीर जाफर, ठीक है, ये मीर जाफर इसे बगावत कर देता है और इसके साथ धोखाधड़ी कर देता है। और मीर जाफर के धोखाधड़ी के कारण ही सिराजुद्दौला अंग्रेजों से हार जाता है पलासी के युद्ध में। और जब ये हार जाता है तो उसके बाद अंग्रेजों क्या करते हैं, मीर जाफर को क्या बना देता है, नवाब बना देता है। ठीक है, कभी कभी ये भी क्वेश्चन आता है कि पलासी के युद्ध में अंग्रेजों की तरफ से अंग्रेजों का सेनापति कौन था? तो अंग्रेजों का सेनापति था रॉबर्ट क्लाइव। ठीक है, रॉबर्ट क्लाइव था। चलिए अगर बात यहीं पे हम और ऑप्शंस की कर लेते हैं। अगर बक्सर की लड़ाई की बात करते हैं तो ये सत्रह सौ चौंसठ में हुई थी और इसमें अंग्रेजों ने मीर कासिम को हराया था। किसको? मीर कासिम को। अगर हम बात कर लेते हैं मैसूर की तृतीय लड़ाई, मतलब तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध की, तो ये हुआ था सत्रह सौ बानवे में। और ये खत्म कैसे हुआ था? श्रीरंगपट्टनम की संधि से। श्रीरंगपट्टनम की संधि से तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त हुआ था। चलिए अठारह सौ सत्तर सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम तो आप लोग जानते ही होंगे कि इसका जो तत्कालिक कारण था वो था कि वो जो बंदूक का था वो लेदर का बना हुआ था, इसके कारण। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्वर्ण मंदिर के संस्थापक कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी अर्जुन देव। और ये सिखों के कौन थे? पांचवें गुरु थे, ठीक है। और इसको जहांगीर मरवा दिया था, ठीक है, जहांगीर इसको फांसी दिलवा दिया था क्योंकि ये जहांगीर के बेटे का साथ दिए थे, ठीक है, जो इनके खिलाफ बगावत किया था जहांगीर के खिलाफ। चलिए अगर हम अर्जुन देव के बारे में और बात याद रखें तो अर्जुन देव से बारे में एक और चीज़ याद रखिएगा कि सिख के जो धार्मिक ग्रंथ था, सिख का जो धार्मिक ग्रंथ है आदि ग्रंथ, ठीक है, आदि ग्रंथ की रचना की थी और अमृतसर जलाशय के मध्य में हरमंदर साहब का निर्माण करवाया था। चलिए अगर बात हम यहीं पे गुरु गोविंद सिंह की कर लेते हैं तो ये गुरु गोविंद सिंह क्या थे? दसवें और अंतिम गुरु थे, ठीक है। और इन्होंने ही क्या किया था? सोलह सौ निन्यानवे में खालसा पंथ की स्थापना की थी, ठीक है, सोलह सौ निन्यानवे में खालसा पंथ की स्थापना की थी। अगर हम गुरु नानक की बात करते हैं तो ये पहले गुरु थे और इन्हीं के जो अनुयायी हुए वो सिख कहलाए और इन्हीं ने ही गुरु का लंगर शुरू किया था, ठीक है, जो लंगर होता है वो इन्होंने ही शुरू किया था। अगर हम बात यहीं पे तेज बहादुर का करते हैं तो ये सिखों के नौवें गुरु थे और ये इस्लाम स्वीकार नहीं किए थे। ये इस्लाम स्वीकार नहीं करने के कारण इनको औरंगजेब मरवा दिया था। औरंगजेब क्या कर दिया था? इनको मरवा दिया था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, खंबात की खाड़ी किसके बीच स्थित है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए कच्छ के रन और जामनगर के बीच खंबात की खाड़ी स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंसर अस्थि मज्जा के कौन से भाग को प्रभावित करता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी ल्यूकेमिया, ठीक है। चलिए फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारतीय आत्मा निम्नलिखित कवियों में से किसे कहा गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी माखनलाल चतुर्वेदी, ठीक है। अगर हम कबीर की बात करते हैं तो कबीर से कुछ इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा कि कबीर के जो उपदेश थे जिनका जिनको बोला जाता है शब्द, ठीक है, इसको कहाँ रखा गया? सिखों के जो धार्मिक ग्रंथ है आदि ग्रंथ, इसमें जगह मिली है, ठीक है। और कबीर के बानी के संग्रह को किस नाम से जाना जाता है? बीजक के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगर हम बात यहीं पे सूरदास की कर लेते हैं तो सूरदास की कुछ रचना याद रखिएगा, जैसे कि सूरसागर, सूरसा बलि और साहित्य लहरी, ठीक है, ये सब रचना सूरदास की थी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए इंद्र, ठीक है। अब ये जो इंद्र है इनको पुरंदर का मतलब क्या होता है? पुरंदर का मतलब होता है किला तोड़ने वाला, किला तोड़ने वाला, ठीक है। अगर हम बात करते हैं अग्नि की, तो अग्नि को क्या बोला गया? मध्यस्थ देवता बोला गया था, मध्यस्थ देवता। अगर हम बात करते हैं वरुण को, तो वरुण को वर्षा एवं समुद्र का देवता बोला गया था, वर्षा एवं समुद्र के। और अगर सोम की बात करते हैं तो सोम को बोला गया था वनस्पति के देवता, ठीक है, सोम को बोला गया था वनस्पति के देवता। अगर हम बात यहीं पे ऋग्वेद की कर लेते हैं तो ऋग्वेद क्या है? सबसे प्राचीन वेद है, ठीक है, सबसे प्राचीन वेद है। और इसमें कितना? दस मंडल और दस सौ अट्ठाईस सूक्त है। और इसी के ये जो दस दस मंडल है, इसमें जो तीसरा मंडल है ये गायत्री मंत्र से रिलेटेड है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो ये तीसरा जो मंडल है वो गायत्री मंत्र से रिलेटेड है। चलिए अगला है क्वेश्चन, एक बैरल में कितने लीटर होते हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए 159। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अद्वैत के सिद्धांत का प्रतिपादक कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी श्री शंकराचार्य। ठीक है, अगर यहीं पे हम लोग रामानुज की बात करते हैं, रामानुजाचार्य की, तो ये किस के प्रतिपादक थे? विशिष्ट द्वैतवाद के, विशिष्ट द्वैतवाद के प्रतिपादक थे। और अगर हम लोग माधवाचार्य की बात करते हैं तो ये द्वैतवाद के प्रतिपादक थे। ठीक है, और शंकराचार्य तो किसके थे? अद्वैतवाद के। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पानीपत का प्रथम युद्ध किनके बीच लड़ा गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। ठीक है, पानीपत की पहली लड़ाई हुई कब थी? 1526 में, दूसरी 1556 और तीसरी 1761। ठीक है, पहली लड़ाई किसके किसके बीच? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, जिसमें इब्राहिम लोदी हार गया। दूसरी लड़ाई अकबर और हेमू के बीच, जिसमें हेमू हार गया। और तीसरी लड़ाई अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच, जिसमें मराठे हार गए थे। ठीक है, चलिए तीनों लड़ाई याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, रणथंभौर वन प्राणी अभयारण्य भारत के किस प्रदेश में है तथा किसके लिए प्रसिद्ध है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, नहीं ऑप्शन नंबर सी होगा, राजस्थान और शेर के लिए वो प्रसिद्ध है। ठीक है, राजस्थान से एक चीज और याद रखिएगा, घाना पक्षी विहार। ठीक है, घाना पक्षी विहार जो कि किसके लिए है? काला हिरन के लिए प्रसिद्ध है, काला हिरन के लिए प्रसिद्ध है। और एक चीज और याद रखिएगा, कुंभलगढ़ अभयारण्य भी राजस्थान में है, कुंभलगढ़ अभयारण्य भी राजस्थान में है। अगर हम गुजरात की बात करते हैं तो गुजरात से याद रखिएगा गिर राष्ट्रीय उद्यान जो शेर के लिए प्रसिद्ध है। और दूसरा याद रखिएगा नल सरोवर अभियान, नल सरोवर अभयारण्य जो कि जल पक्षी के लिए प्रसिद्ध है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, फैजी निम्नलिखित में से किसके दरबार में रहा था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी अकबर। देखिए आप सुने ही होंगे कि अकबर में क्या थे, दरबार में नौ रत्न रहते थे। ठीक है, नौ रत्न में कौन कौन थे? अबुल फजल, फैजी, तानसेन, बीरबल, टोडरमल, राजा मानसिंह, अब्दुल रहीम, फकीर अजूद्दीन और मुल्ला दो प्याजा। तो इसमें जो अब्दुल अबुल फजल थे, ठीक है, और इन्हीं ने ही क्या किया था, अकबरनामा की रचना की थी। ठीक है, अबुल फजल ने ही अकबरनामा की रचना की थी। चलिए, और अगर अकबर से कुछ बात याद रखिएगा तो अकबर से एक इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा, हल्दी घाटी का युद्ध कब किया था अकबर ने? 1576 में। और किसके किसके बीच हुआ था? महाराणा प्रताप और अकबर के बीच, जिसमें महाराणा प्रताप हार गए थे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, रोम किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी टाइबर नदी के किनारे स्थित है। अगर विस्टुला की बात करते हैं तो ये इसके किनारे है बारसा, एक जगह है पोलैंड का, वो स्थित है।
अगर एवॉन की बात करते हैं, ये एवन होता है ऐसे, एवन नदी जो है इसके किनारे ब्रिस्टल है, इंग्लैंड का स्थित है, ब्रिस्टल इंग्लैंड, ठीक है। और अगर राइन की बात करते हैं तो राइन के किनारे बोन एक जर्मनी का शहर है, वो स्थित है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेड क्रॉस के संस्थापक कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, J H Dunant. इसका नाम, इनका नाम था Jean Henry Dunant, Jean Henry Dunant, ठीक है। और इन्हीं के जन्मदिन पे क्या हुआ था, विश्व रेड, विश्व रेड क्रॉस दिवस आठ मई को मनाया जाता है, याद रखिएगा। इन्हीं के जन्मदिन के अवसर पे विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है आठ मई को। चलिए अगला क्वेश्चन है जो कि हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, प्रथम विद्युत Railway की शुरुआत कब हुई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी 1929, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। कुछ और चीज़ें इंपॉर्टेंट याद रखिएगा Railway से कि उन्नीस सौ पाँच में क्या हुआ था, Railway बोर्ड की स्थापना हुई थी, ठीक है। उन्नीस सौ पचास में क्या हुआ था, भारतीय Railway का राष्ट्रीयकरण हुआ था, भारतीय Railway का राष्ट्रीयकरण हुआ था। और उसके बाद उन्नीस सौ चौरासी में क्या हुआ था, देश में पहली मेट्रो चली थी कलकत्ता में, देश में पहली बार मेट्रो चली थी कलकत्ता में, ठीक है। चलिए तो आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो के दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, ठीक है। Thanks for watching.